हेलो दर्शकों, कैसे हैं आप सब? खाने के साथ परोसने के लिए हम सभी तरह तरह की चटनी बनाते हैं, लेकिन गर्मियों में खास कच्चे आम की चटनी खाना और बनाना सभी पसंद करते हैं। तो आज मैं आपके लिए कच्चे आम से बनी चार तरह की चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए अलग अलग फ्लेवर वाली इस चटनी को शुरू करने से पहले मैं Mixed Seasons में सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। चलिए चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के कच्चे आम लिए हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आम एकदम कच्चा और सख्त होना चाहिए। चटनी बनाने से पहले कच्चे आम को पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें। सबसे पहले बनाएँगे कच्चे आम की चटपटी और स्वादिष्ट चटनी। कच्चे आम का छिलका उतार लीजिए और इसके बाद में आम को मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लीजिए। जब घर में कोई सब्जी न बनी हो तब आप इस आम की चटनी को रोटी, पराठा या दाल चावल के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। और दर्शकों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसी ही मज़ेदार और लेटेस्ट रेसिपीज़ को देखने के लिए बेल बटन आइकॉन प्रेस करें। आम जितना ज़्यादा कच्चा होगा चटनी का स्वाद उतना ही बेहतर आएगा, तो ध्यान रखें कि आम बिल्कुल भी पका हुआ ना हो। और ये लीजिए, आम को मैंने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब एक मिक्सर ग्राइंडर जार में आम के बारीक कटे हुए टुकड़े डाल दें और साथ में तीन हरी मिर्च ऐड कर दें। साथ में जाएगा एक इंच अदरक का टुकड़ा और यहाँ पर मैंने एक कप बारीक कटा हुआ धनिया लिया है। तो हरे धनिया को पहले पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें और इसे फिर बारीक काट लें। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और साथ में काला नमक डालेंगे आधा चम्मच, जीरा लेंगे आधा चम्मच और चुटकी भर हींग ऐड कर देंगे। अब इसमें दो से तीन चम्मच पानी ऐड करेंगे और इसका एक फाइन सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा गाढ़ी चटनी पसंद करते हैं तो पानी की मात्रा को उस हिसाब से एडजस्ट कर लें। ये लीजिए, हमारी खट्टी चटपटी और स्वादिष्ट चटनी बनकर तैयार है। आप इस चटनी को फ्रिज में रखकर आठ से दस दिन तक खा सकते हैं। चलिए अब हम इसे साइड में रखते हैं और बनाते हैं कच्चे आम और पुदीना की खट्टी मीठी चटनी। इस चटनी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के आम को छीलकर काट लिया है। कच्चे आम और पुदीना की ये चटनी सभी को बहुत पसंद आएगी। आप इस चटनी को पानी पूरी, भेलपूरी, रगड़ा पूरी या किसी भी तरह के चाट की रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। ये लीजिए, आम को मैंने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम एक मिक्सर के अंदर जार लेंगे और इसमें इस आम के टुकड़े को डाल देंगे। अब दो हरी मिर्च लें, साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा लें और ये मैंने एक कप ताजे पुदीने के पत्ते लिए हैं। साथ में जाएगा एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस खास चटनी को बनाने के लिए पुदीने की मात्रा ज़्यादा रखें और हरे धनिए की मात्रा कम रखें। चलिए अब हम इसमें एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे और साथ में आधा चम्मच साबुत काली मिर्च डाल देंगे। अब इसमें नमक जाएगा स्वाद के अनुसार और साथ में आधा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। और ये मैंने लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर आधा चम्मच। साथ में चुटकी भर हींग ऐड करेंगे और दो से तीन चम्मच पानी ऐड करके इसका एक चिकना सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे।
ये लीजिए हमारे कच्चे आम और पुदीने की खट्टी मीठी और तीखी चटनी बनकर तैयार है। चलिए इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और आप इस चटनी को फ्रिज में रखकर आठ से दस दिन तक खा सकते हैं। और हाँ, अगर आपके घर में मेहमान आ रहे हैं तो आप इस तरह से आम की चटनी को सजा कर परोसें। चलिए हमारी दूसरी चटनी भी बनकर तैयार है। अब हम एक बहुत ही अलग तरीके की चटनी बनाकर तैयार करते हैं, या फिर आप इसे गुजराती ठेचा भी बोल सकते हैं। कच्चे आम को मैंने छील लिया है। अब हम इसके एकदम बारीक से पीसेस कर कर तैयार कर लेंगे। इस चटनी की खास बात यह है कि हमें इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर पीसना नहीं है। तो आप इस आम के पीसेस को जितना ज़्यादा बारीक काटेंगे उतनी ही जल्दी यह चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। हमें इस चटनी या ठेचा को खलबत्ते में कूट कर बनाना है। ये देखिए, मैंने कुछ इस तरह से आम के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। और ये मैंने लिया है आधा इंच अदरक का टुकड़ा और इसे भी हम एकदम बारीक काट लेंगे। अगर आपको याद हो तो इस तरह की चटनी हमारी नानी या दादी खलबत्ते में कूट कर बनाती थी। तो चलिए अदरक को बारीक काटने के बाद में यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च ली है, इसे भी हम अच्छी तरह से बारीक काट लेंगे। अगर आप कम तीखी चटनी पसंद करते हैं तो सिर्फ एक हरी मिर्च डालें। अब चटनी की सभी सामग्री को इस खलबत्ते में ऐड कर दें। साथ में इसमें जाएगा एक चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया, पाँच से छः साबुत काली मिर्च के दाने डालें और नमक डालें स्वाद के अनुसार। अब इसमें एक चौथाई चम्मच काला नमक डालें और काला नमक डालने से चटनी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बस इसे हम कूट लेते हैं और इसे इस तरह से कूटें कि सारी चीज़ें आपस में एक दूसरे के साथ में अच्छी तरह से मिल जाएं। और इस बात का ध्यान रखें कि इस चटनी या ठेचा का टेक्सचर दरदरा सा होना चाहिए। इस चटनी को बनाने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, लेकिन इसका स्वाद बहुत बेहतर होता है। ये लीजिए कच्चे आम की दरदरी सी चटनी या फिर गुजराती ठेचा बनकर तैयार है। हमारे घर में इस चटनी या ठेचा को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। इसे आप फ्रिज में रखें और आठ से दस दिन तक यह चटनी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। चलिए अब बनाते हैं कच्चे आम और सूखे मसाले वाली चटपटी स्वादिष्ट और लाल चटनी। जब भी आपके घर में धनिया और पुदीना न हो और आप चटनी खाना चाहें तो इस तरह की स्वादिष्ट लाल चटनी बना सकते हैं। चलिए अब चटनी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ के कच्चे आम का छिलका उतार लिया है। अब हम इसे बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। आपको सभी चटनियों में से कौन सी चटनी सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपके पास में कोई सुझाव हो तो वह भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ये लीजिए आम को मैंने बारीक पीसेस में काट लिया है। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें इन आम के टुकड़ों को डाल देंगे। साथ में इसमें ऐड करेंगे चार सूखी लाल मिर्च। और हाँ, अगर आप कम तीखी चटनी पसंद करते हैं तो इस मिर्ची की जगह पे आप काश्मीरी लाल मिर्ची का उपयोग भी कर सकते हैं। अब इसमें तीन चम्मच साबुत धनिया ऐड कर देते हैं। अब सादा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और चुटकी भर हींग ऐड कर देंगे। तो देखा आपने कितने कम मसालों में यह चटनी बनकर तैयार हो जाती है। अब इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालें और इसका एक बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लें। ये लीजिए कच्चे आम और सूखे मसाले वाली चटपटी और स्वादिष्ट लाल चटनी बनकर तैयार है।
इसे आप रोटी, पराठा, पूरी या मिस्सी रोटी के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। यह चटनी थोड़ी सी गाढ़ी ही बनाई जाती है। इसे आप फ्रिज में रख दें और आठ से दस दिन तक यह बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो दर्शकों, भारतीय भोजन में दाल, चावल और रोटी का जितना महत्व है, उतना ही चटनी का होता है। आप इन सभी चटनी को एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी। और जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में कहती हूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे एक लाइक ज़रूर करें। आपकी एक लाइक से हमारा रेसिपी बनाने का हौसला और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक खाते रहिए, खुश रहिए और अपनी सेहत का ध्यान रखिए।